Hello everyone, welcome to my channel PK commerce study. तो friends, aaj ke is vedio में आप लोगों के लिए बहुत दिनों के बाद वीडियो बनाकर लेकर आई हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो कि कमेंट्स कर रहे थे, कह रहे थे कि ma'am M com semester third का कुछ important question बता दीजिए। तो मैं बता दूं फ्रेंड्स, मेरा तबीयत ख़राब होने के कारण मैं आप लोगों के लिए वीडियो नहीं बना पाती, लेकिन आप लोगों के कमेंट्स को देखते हुए मैं आप लोगों के लिए आज का यह वीडियो बना रही हूँ, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है आप लोगों के एग्जाम में। फ्रेंड्स, डायरेक्ट आप लोगों के एग्जाम में ये वीडियो से क्वेश्चंस देखने को मिलने वाला है, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर विजिट किए तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक जरूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि इस चैनल पर मैं हमेशा आप लोगों को हेल्प करने का प्रयास करती हूँ। हमारे वीडियो से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है आप लोगों को, आप लोगों के एग्जाम में। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि जितने भी क्वेश्चंस आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिलेगा डायरेक्ट आप लोगों के एग्जाम में मिलेगा देखने को फ्रेंड्स, क्योंकि सभी सिलेक्टिव क्वेश्चंस है जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछे जा चुके हैं ये सभी क्वेश्चंस। चलिए वीडियो को मैं आगे बढ़ाती हूँ। तो आज का पहला क्वेश्चन है आप लोगों का फ्रेंड्स, एक नंबर में है आप लोगों का, ये शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस में आएगा, दो दो नंबर का क्वेश्चन में भी पूछने को आ सकता है और ये लॉन्ग टाइप में भी आप लोगों को पूछने को आ सकता है। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आ जाता है, उद्यमिता की प्रक्रिया के रूप में संक्षेप में समझाए, यानी कि आप लोगों को बताना है फ्रेंड्स कि उद्यमिता की प्रक्रिया के कौन कौन से रूप है, ये सभी आप लोगों को एक्सप्लेन करके बताना है। सेकंड नंबर क्वेश्चन में आता है, आधुनिक युग में उद्यमिता की आवश्यकता की व्याख्या करें, यानी कि इस मॉडर्न एरा में उद्यमिता की क्यों आवश्यकता होती है, ये चीज़ आप लोगों को बताना है। थर्ड नंबर में आ जाता है आप लोगों का कि एक नया उद्यम स्थापित करने में करने के चरणों की व्याख्या करें, यानी कि एक नया बिजनेस स्टार्टिंग करने के लिए कौन-कौन से चरणों से होकर गुजरना पड़ता है, ये सभी आप लोगों को एक्सप्लेन करके बताना है। नेक्स्ट नंबर आ जाता है फोर्थ नंबर में कि फ्रेंचाइजिंग को परिभाषित करें और इसका महत्व को बताएं, ये भी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया। फाइव नंबर क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों का कि लघु उद्योगों की कानूनी पहलुओं को बताएं। सिक्स नंबर में आता है उभरते परिदृश्य में लघु उद्यम और उनके दायरे को परिभाषित करें। तो आप लोगों को बताना है कि जो लघु उद्योग क्या है, उसके कौन-कौन से दायरे होते हैं, ये सभी को परिभाषित करके बताना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है आप लोगों का, उद्यमिता का नुकसान क्या नहीं माना जा सकता, यानी जो उद्यमी होता है, जो साहसी होता है, वो जो बिजनेस करता है, तो उन लोगों का जो नुकसान होता है, तो ऐसा कौन सा नुकसान होता है जो कि नुकसान नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किस प्रकार का उद्यमी व्यवसाय फाइनल के अलावा अन्य लोगों को उत्पाद बेचता है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है, कौन से कारक उद्यमिता को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आ जाता है, किस प्रकार का उद्यमी व्यवसाय फाइनल के अलावा अन्य लोगों को उत्पाद बेचता है।
और नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में आ जाता है आप लोगों का कि किस प्रकार का उद्यमी जो होता है व्यवसाय वास्तव में उनके द्वारा बेचे जाने वाले उत्पादों का उत्पादन करता है। नेक्स्ट आता है आप लोगों का फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है फ्रेंड्स आप लोगों का, किस प्रकार का उद्यमशील व्यवसाय का उपयोग करने वाले लोगों को सीधे उत्पाद बेचता है। यानी कि कुछ ऐसे उद्यमशीलता होते हैं जो कि जो बिजनेस करते हैं, जो लोग होते हैं, उसको सीधे तौर पे बिजनेस में अपना माल को बेचते हैं। और नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों का कि माध्यम स्तर के प्रबंधकों की छह उद्यमशीलता गतिविधियां क्या है ये बतलाएं आप लोग। तो नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है कि उद्यमिता का कराधान के क्या प्रभाव है ये सभी बताना है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है कि उद्यमी और उद्यमिता में क्या अंतर है, यानी कि जो एक Enterpreneur होता है, एक Enterpreneurship जो होता है वो सभी में क्या अंतर है ये बतलाना है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों का उद्यमिता और नवाचार क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है उद्यमी और नवोन्मेषी गुण क्या है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है एक उद्यमी कौन होता है। और 19 नंबर क्वेश्चन में आ जाता है फ्रेंड्स कि उद्यम के प्रचार से आप क्या समझते हैं। 20 नंबर क्वेश्चन में आता है लघु उद्योग के लाभों की व्याख्या करें, यानी कि जो लघु उद्योग होता है ये आप लोगों को बतलाना है कि लघु उद्योग से क्या-क्या लाभ होता है ये सभी आप लोगों को बताना है। जैसे कि मत्स्य पालन, पशुपालन, बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे उद्योग होते हैं जो कि उससे बहुत सारे लाभ होते हैं, ये सभी आप लोगों को बतलाना है। 22 नंबर क्वेश्चन में आता है उद्यमिता के महत्व की व्याख्या करें। 23 में आता है कि उद्यमिता में व्यक्तिगत बाधाओं की व्याख्या करें। और नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों का उद्यमिता में परि-, पर्यावरणीय बाधाओं की व्याख्या करें। 25 में आता है परियोजना मूल्यांकन को परिभाषित करें। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है आप लोगों का लघु उद्योग के विपणन प्रबंधन को परिभाषित करें। 27 में आता है लघु उद्योग के व्यक्तिगत प्रबंधन को परिभाषित करें। 28 में आ जाता है कि वित्तीय योजना को परिभाषित करें। 29 में आ जाता है कि निर्यात के लिए लघु उद्योग की क्या सुविधाएं। ये सभी आप लोगों के लिए मोस्ट important question है फ्रेंड्स, ये सभी एग्जाम में बहुत बार पूछे जा चुके हैं, तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में भी डायरेक्ट पूछा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों का, यहाँ पे कुछ आ जाता है अब आप लोगों का लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में किस तरह का क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट में आता है उद्यमिता का तात्पर्य अधिक रचनात्मक बाहरी व खुली प्रणाली अभिविन्यास से है। इनमें इसमें नवाचार, जोखिम वहन और अपेक्षाकृत गतिशील नेतृत्व शामिल है, व्याख्या करें। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। और सेकंड आता है आज के समय में एंटरप्रेन्योर की नई अवधारणा क्या है, चर्चा करें। थर्ड में आता है उद्यमिता को एक प्रक्रिया के रूप में उदाहरण सहित समझाइए। फोर में आता है एक नया उद्यम स्थापित करने के लिए समस्या और चरणों की व्याख्या करें। फाइव में आता है कि फ्रेंचाइजिंग को परिभाषित करें और इसके महत्व और प्रकारों की व्याख्या करें। नेक्स्ट नंबर आ जाता है कि उद्यमिता का कराधान के क्या प्रभाव है। सेवन नंबर में आता है उद्यमी और उद्यमिता के बीच दस बुनियादी अंतर को स्पष्ट करें। और एट नंबर क्वेश्चन में आ जाता है आप लोगों का एक उद्यमी कौन है, दस नवीन गुणों की व्याख्या करें एक उद्यमी का। ने नाइन नंबर में आ जाता है आप लोगों का लघु उद्योग को परिभाषित करें, इसके दस फायदे बताएं और एस एस आई के नुकसान भी बताएं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा और ये सभी क्वेश्चंस आप लोगों के एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you.